I am Jay. Today I am going to teach you English. Before class start, make sure you have pen and paper. Guys, this is lesson third, The Great Banyan. यानी ये चैप्टर थर्ड में हम एक बैनियन ट्री यानी बरगद के पेड़ की स्टोरी के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले गाइस हमने चैप्टर फर्स्ट और चैप्टर सेकंड का वीडियो बना भी वीडियो बना के एक्सप्लेन कर रखा है और उनके क्वेश्चन आंसर वर्ड सब कुछ करा रखा है। अगर अभी तक आपने अपनी नोटबुक में नोट नहीं किया तो प्लीज़ उन्हें नोट कर लें और इस साथ ही साथ याद करते चलें, जिससे कि आपको एग्ज़ाम टाइम में किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत ना हो। तो गाइज स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। Just an old man are the most gentle, जैसे कि बूढ़े आदमी सबसे ज़्यादा जेंटल यानी सज्जन अच्छे होते हैं। So are the big tree of the most friendly, इसी प्रकार सबसे बड़ा पेड़ सब फ्रेंडली मीन्स होता है मिलनसार, इसी प्रकार सबसे बड़ा पेड़ सबसे मिलनसार होता है। The banyan is the possibility the bigger and friend friendliest of the all over tree, यानी पॉसिबिलिटी मीन्स होता है संभावता, बरगद संभावता हमारे सभी पेड़ों में सबसे बड़ा और पुराना है। ठीक है ना, I hope आपको इतना समझ में आया होगा। We do not see many banyan tree in our cities nowadays. इन दिनों हम बहुत ज़्यादा पेड़ों को अपने शहर में नहीं देखते। क्यों नहीं देखते? These tree require place of, of space to spread themselves out, क्योंकि इन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है स्थान की, क्योंकि ये अपने आप को बड़ा करने के लिए, ठीक है ना। But in our, our overcrowded cities where there, uh, there is barely enough living space for people, यानी हमारे जो भीड़ भाड़ वाले जो शहर हैं वहाँ लोगों के लिए तो मुश्किल से पर्याप्त जगह है, ठीक है ना। I hope आपको इतना भी समझ में आया होगा। बट इन our over crowded, यानी हम ओवर क्राउडेड मीन्स होता है भीड़ भाड़ वाले शहरों में, ठीक है। It is too hard to find full grown banyan tree, यह बहुत ज़्यादा कठिन है या मुश्किल है ढूंढना कि एक बड़ा आ, पेड़ बनियान ट्री, बरगद का बड़ा पेड़ ढूंढना। After all a full grown banyan tree taken up as much space as three three strong building, यानी वो इतनी ज़्यादा जगह घेरता है कि उसकी तीन विशाल बिल्डिंगें आ जाएंगी, ठीक है ना। बिल्डिंग मीन्स होती है इमारत। ऑफ कोर्सेज मतलब spacious park have banyan tree and every village has at at least once. यानी बेशक विशाल पार्कों में बरगद के पेड़ होते हैं और हर गांव में कम से कम एक पूर्ण विकसित पेड़ होता है। The banyan tree have what are called aerial root. और जो, जो बनियान ट्री में होती हैं वो एरियस रूट होती हैं। दैट इट, इसलिए its branches drop to ground, take root again and send out more branches over their own. यानी क्या होती हैं, उनकी जो शाखाएं जो लटकती हैं, अगर आपने बरगद का पेड़ देखा होगा तो उसमें क्या होती हैं, शाखाएं लटकती हैं। जो शाखाएं लटकती हैं वो फिर से ज़मीन के अंदर चली जाती हैं, फिर वो अपनी और ब्रांचेस को बना देती हैं। तो इन्हीं ब्रांचेस को क्या बोलते हैं, एरिस रूट। जो रूट होती हैं, जो रूट अंदर जाती है, सभी प्लांट, प्लांट में, ट्रीज में या प्लांट में ऐसा नहीं होता, ये केवल बेनियन ट्री में होता है, यानी बरगद के पेड़ में होता है कि जो उसकी शाखाएं होती हैं जो लटकती हैं वो फिर से ज़मीन में जाके फिर से नई जो होती हैं शाखाएं बना देती हैं, ठीक है ना। Therefore after some year the tree forms a forest of its own which is too big to see at once. यानी कुछ समय बाद, कुछ समय बाद पेड़ अपना एक जंगल बना लेता है जो एक बार में देखा जाना बहुत बड़ा है, बहुत मुश्किल है, ठीक है ना। No wonder the banyan was the chosen to stand for there of Lord Shiva. शायद इसमें कोई आश्चर्य नहीं है या शायद कि भगवान शिव ने अपने बालों के लिए बरगद के पेड़ को चुना, ठीक है ना। अब I hope आपको इतना पूरा समझ में आया होगा। नेक्स्ट पेज पे बढ़ते हैं। The erect roots of banyan tree are like pillars supporting a great building. यानी जो बरगद की जो जड़ें होती हैं वो जैसे एक बड़ी इमारत को समर्थन करने के लिए जो खंभे लगे होते हैं उसी तरीके से उसकी जो जड़ें होती हैं वो भी उसे सपोर्ट करती हैं। The children use their roots as swing and enjoy swinging. देखो क्या होता है, स्विंग मीन्स होता है झूला और स्विंगिंग मीन्स होता है झूले का आनंद लेना। और बच्चे इन्हीं जड़ों का उपयोग झूले के रूप में करते हैं और झूले का आनंद लेते हैं। If you destroy the pillars the building will fall and so will the banyan become its them. यानी जैसे कि यदि आप जो बिल्डिंग के खंभों को नष्ट कर देंगे तो इमारत गिर जाएगी। और इसीलिए बरगद है क्योंकि इसकी मुख्य जो टहनी है वो जो है गहराई तक नहीं जाती हैं, ठीक है ना। अब आगे देखते हैं कि जैसे एक बिल्डिंग के अगर जो पिलर है उनको कट कर दिया जाए तो वो भी फेल हो जाएगी। इसी तरीके से बनियान ट्री में होता है। Because its main root not very deep roots, क्योंकि इसकी जो जड़ें होती हैं वो बहुत ज़्यादा गहरी नहीं होती हैं। It needed plenty of space to put out its supporting root. और इसीलिए क्या होता है, इसीलिए क्या होता है कि जो गिर जाएगा, नष्ट हो जाएगा, और जो इसे अपनी सहायक जड़ों को बाहर निकालने के लिए काफ़ी जगह चाहिए होती है, है ना। इसीलिए क्या होता है कि जैसे अगर उसकी जो रू-, बिल्डिंग है उसके पिलर को कट कर दिया जाए तो बिल्डिंग गिर जाएगी। इसी तरीके से क्या होता है, बनियान ट्री की जो सपोर्टेड रूट्स होती हैं, जो जिनको जो रूट्स अंदर जाती हैं, एरिड्स रूट्स बोलते हैं, वो अंदर जाती हैं और ट्री को सपोर्ट करके रखती हैं। अगर उन ट्रीज़ की जो ब्रांचेस हैं, जो एरिस रूट्स हैं, अगर उनको कट कर दिया जाए तो क्या है, बरगद का पेड़ भी गिर जाएगा, क्योंकि जो इसकी जो मेन रूट्स होती हैं वो ज़्यादा गहराई में नहीं होती हैं, ठीक है ना। It need plant plenty of space to put out supporting roots. इसीलिए इसे बहुत ज़्यादा जगह की ज़रूरत होती है कि अपनी जो रूट हैं उनको बाहर निकाल सके। The garden and busy road side will not do because it need twice the space of other tree need. इसीलिए उद्यान, गार्डन मीन्स बगीचा, और रोड साइड और सड़क के बग-, किनारे में ऐसा नहीं किया जा सकता, क्योंकि जितने इसको उतनी जगह की ज़रूरत होती है जितने की दो पेड़ों को जगह की ज़रूरत होती है। This tree should not be planted close the house, otherwise you might find the branches growing through your bedroom. इसीलिए इसे अपने घर के बगल में नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि नहीं तो ऐसा होगा कि इसकी जो टहनियाँ हैं आपके बेडरूम में निकल आएंगी। It is always cool, dark and shady branches a banyan tree. इसी जो बरगद की जो पेड़ होती हैं और जो इसकी सा-, यह बरगद के पेड़ के नीचे शांत, अंधेरा और छायादार होता है। हाँ। And it is, it is a good tree for climbing. और यह चढ़ने के लिए बहुत अच्छा पेड़ होता है। You can climb it branches without much difficulty. और तुम इसकी शाखाओं पर चढ़ सकते हो बिना ज़्यादा संघर्ष किए या ज-, बिना ज़्यादा परेशान हुए। And there is no danger of falling off. और इसीलिए इस पे जा-, गिरने का ज़्यादा खतरा नहीं होता है। It is also one of the most comfortable tree to sit on. इसीलिए सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल यानी आरामदायक पेड़ होता है इस पर बैठने के लिए। Once you Lean against its broad trunk and read a book and nobody will trouble you for you will be complete hidden by the broad side leaves. और जब तुम क्या होता है कि कोई भी विस्तृत ट्रंक यानी जो इसकी शाखाएँ होती हैं झूल सकता है और एक किताब भी पढ़ सकता है और कोई भी आपको परेशान नहीं करेगा क्योंकि आप, क्योंकि आपने व्यापक रूप से मतलब चमकदार पत्तियों द्वारा पूरी तरीके से आपको छिपा लेता है। ये आपको कोई, कोई परेशान नहीं करेगा क्योंकि आपको जो होता है ये इसकी पत्तियाँ होती हैं ये आपको पूरी तरीके से छिपा लेती हैं। The banyan is also very hospitable, यानी जो बरगद बहुत ज़्यादा मेहन मेहनवाजी मेहन नवाजी होता है, यानी हॉस्पिटलिटी मीन्स होता है कोई आपके घर पे आए उसकी खातिरदारी करना, ठीक है ना। Apart from boys and girls it get a large number of other visitors like bird, squirrel, insect and foxing foxes. यानी क्या है कि लड़के और लड़कियों के अलावा इस, इसे, इस पेड़ पर पक्षियाँ, गिलहरी, कीड़े और उड़ने वाली लोमड़ी जैसे अन्य आगंतुक एक बड़ी संख्या में मिलते हैं। इसीलिए इस पेड़ को क्या हॉस्पिटेबल बोला जाता है, ठीक है ना। I hope आपको इतना समझ में आया होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं। The banyan is the rather like the hotel in which a number of different families live together without trouble each other. यानी ये एक ऐसे होटल की तरह है जिसमें अलग-अलग परिवार एक दूसरे के को परेशान किए हुए, ट्रबल मीन्स होता है परेशान किए हुए एक साथ रहते हैं, ठीक है ना। Which lives her eggs and their care and the little strips squirrels come searching for the sweet and tricky honey on them. So friendly banyan offers some, something to every visitor. तो क्या होता है कि जो एक जैसे पक्षियों के जो अंडे होते हैं, है ना, ये क्या अंडे वो अपने अंडे रखती हैं और जो ब-, जो दूसरे आते हैं वो स्वीट की स-, जैसे स्क्वायरल मीन्स होती है जो गिलहरी, गिलहरी आती है स्वीट मतलब वो जो उसके फल लगते हैं वो काफ़ी मीठे होते हैं और हनी शहद के लिए, इसीलिए क्या होता है so the friendly banyan often something to very visitor, इसीलिए बनियान पर सभी लोग घूमने आते हैं। Everybody carries memory of the past and in there is a kind of faith for the old banyan. हर कोई अतीत की यादों को सजोता है और इसमें पुराने बरगद के लिए एक विश्वास है। इन फैक्ट यानी एक फैक्ट मीन्स होता है या एक किसी तथ्य है, ठीक है ना।
It is these imprint of the mind of the people that make the banyan immortal. यानी यह लोगों के दिमाग में यह छाप है जो एक बरगद को अमर बनाते हैं। Ever this is the popular belief which has its roots in mythologies. और ये क्या है, यहाँ तक कि एक लोकप्रिय धारणा यह है कि जिनकी पौराणिक कथाओं में भी ये इसकी जड़ें हैं। रूट्स मीन्स होता है जड़ और मैथोलॉजिकल मीन्स होता है पौराणिक कथाएँ। That a banyan tree is God and people worship it. इसीलिए जो बरग जो बरगद का पेड़ है उसे भगवान माना जाता है और लोग इसकी पूजा करते हैं। That's why the banyan has always been regards at sacred and surviving member of the society and not just a tree. इसीलिए बरगद को हमेशा समाज का एक पवित्र और जीवित सदस्य माना जाता है, ना कि सिर्फ एक पेड़। ठीक है ना। तो ये थी आपकी ए, एक स्टोरी जिसमें हमने बनियान ट्री यानी बरगद के पेड़ के बारे में पढ़ा। ठीक है ना, समझा कि क्या एक स्टोरी है और इसमें क्या-क्या देखा। लेकिन हम आपके लिए इस स्टोरी को एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देते हैं। जैसे ये कहा जाता है कि जैसे एक बूढ़े आदमी की सभी रिस्पेक्ट करते हैं, उसी तरीके से बनियान ट्री यानी बरगद के पेड़ की सभी लोग रिस्पेक्ट करते हैं। बरगद संभवतः हमारे जो एक हमारे पेड़ में सबसे बड़ा और पुराना है, लेकिन आजकल यह शहरों में नहीं दिखाई देता है क्योंकि शहरों में पर्याप्त जगह नहीं है लोगों के रहने के लिए। और ये किसी न किसी एक पार्क में या गांव में तो एक पेड़ मिल ही जाता है देखने के लिए। लेकिन जो इसकी जड़ें होती हैं, रूट्स होती हैं, वो क्या होती हैं कि जगह को घेरती हैं, और जो एरिस रूट्स होती हैं वो वापस से ज़मीन के अंदर घुस जाती हैं और फिर से एक इसकी ब्रांच और एक पेड़ के रूप में फिर से बन जाती है। तो आप कुछ वर्षों बाद देखेंगे कि पेड़ का एक जंगल बन गया है और इसमें और इसे एक बार में देखा नहीं जा सकता, इतना बड़ा पेड़ बन जाता है, जंगल बन जाता है पेड़ों का कि उसे एक बार में भी नहीं देखा जा सकता। और इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि इसीलिए भगवान शिव ने अपने बालों को खड़ा करने के लिए बरगद के पेड़ को चुना था। और जो बरगद है वो उसकी जो एरिस रूट्स होती हैं वो जैसे मकान के स्तंभ होते हैं उसी प्रकार से जो बरगद की रूट्स हैं वो भी एक बरगद के लिए स्तंभ का काम करते हैं, क्योंकि बरगद की जो रूट्स होती हैं वो ज़्यादा अंदर तक नहीं होती हैं। और बच्चे जो इसकी जो झूले जो इसकी रूट्स होती हैं उस पर झूले झूलने का काम करते हैं।
ठीक है ना। और ये क्लाइंब करने के लिए बहुत अच्छा पेड़ होता है क्योंकि इसमें ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होती, कठिनाई नहीं होती है जब इसने चढ़ने में। लेकिन जो बरगद का पेड़ है इसको हम सड़क के किनारे या किसी पार्क में नहीं लगा सकते, क्योंकि इसको जितना एक नॉर्मल ट्री को, जितनी टू नॉर्मल ट्री को स्पेस की ज़रूरत होती है उतना एक बैनियन ट्री को ज़रूरत होती है, ठीक है ना। और क्या होता, और क्या बताया आगे कि इसे हम अपने घर में भी नहीं लगा सकते। घर में क्यों नहीं लगा सकते? क्योंकि ये अगर इसकी रूट्स हैं वो काफ़ी जगह घेरती हैं, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये रूट्स हैं हमारे बेडरूम में निकल आए, ठीक है ना। और क्या बताया आगे कि जो बरगद का पेड़ है इसकी हम मैथोलॉजिकल यानी पौराणिक कथाएं हैं, इसीलिए हम इसकी पूजा करते हैं। और जो बरगद का पेड़ है ना वो एक मनुष्य की तरह, एक व्यक्ति की तरह पूजा जाता है, उसको समाज में एक पेड़ की तरह, एक जीवित सदस्य की तरह माना जाता है, ना कि सिर्फ एक पेड़ की तरह। I hope आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में या मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज के थ्रू अवश्य बताएं। नेक्स्ट डे मैं आपको इस चैप्टर की क्वेश्चन आंसर और जो भी एक्सरसाइज है वो कंप्लीट करा दूंगा, उसकी पीडीएफ भी आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है ना। पीडीएफ के लिए आप या फिर व्हाट्सएप पर या फिर इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे क्लिक करके आप पीडीएफ ले सकते हैं। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। Thanks for watching.